जय जिनेन्द्र दोस्तों, मैं हूँ Rajveer ईशान पहाड़े। आज बात करूंगा उत्तम आर्जव धर्म के बारे में। उत्तम आर्जव paryushan parv का थर्ड डे होता है। आर्जव क्या होता है? आर्जव यानी कि सरलता, सिंप्लिसिटी। सरलता क्या होता है? सरलता यानी कि मायाचारी का उल्टा। मायाचारी क्या होता है? मायाचारी मतलब दूसरों के बारे में बहुत गंदा सोचना, अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और। उत्तम आर्जव हमें सरलता सिखाता है, जैसे कि मिश्री जो कि अंदर से भी मीठी होती है और बाहर से भी मीठी होती है। वैसे सिंपल कुर्ते, सिंपल कपड़े पहनने से सिंपल नहीं होंगे। हमें माया मन से, वचन से और काया से सिंपल बनना होगा। अगर हमारा मन सिंपल हो जाए, दूसरी चीजें ऑटोमेटिक सिंपल हो जाएगी। मेरे पापा कहते हैं बच्चे भगवान के रूप होते हैं। मैं पूछा ऐसे कैसे? पापा ने कहा बच्चों का मन निर्मल होता है, उनमें कोई मायाचारी नहीं होता, तो हमें भी बच्चों बनना है। मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। एक बच्चा अपने पापा के साथ पॉन्ड के पास खड़ा था। उसने देखा एक बगुला यानी कि हेरॉन बर्ड, एक बगुला पॉन्ड में धीरे धीरे चल रहा था। और फिर उसने अपने पापा से पूछा, पापा पापा ये बगुला एकदम धीरे क्यों चल रहा है? पापा ने बोला, ये बगुला तो बहुत अच्छा दिखता है, कोई जीव ना मर जाए इसके लिए धीरे धीरे चल रहा है। और तभी पॉन्ड की एक मछली ने उन दोनों की बातें सुनी। मछली ने सोचा कि उन दोनों से बात की जाए। मछली बोली, ये बगुला बहुत खराब है, इसने मेरी सारी फैमिली फिशेस को खा लिया, पॉन्ड में सिर्फ थोड़ी फिशेस बची है।
बच्चा बोला, ये बगुला अच्छा होने का दिखावा कर रहा है, एक्चुअल में निकला तो बहुत खराब। तो हमें बगुला जैसा नहीं, बच्चों जैसा बनना है, निर्मल और सिंपल। जय जिनेंद्र। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा।